नमस्कार दोस्तों, आज की नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। मेरा नाम है रविंदर। दोस्तों आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं Paytm Bank Agent App के रिटेल भाइयों के लिए एक बड़ी खुशखबरी के बारे में। दोस्तों Paytm Bank Agent App की केवाईसी चालू हो चुकी है और दोस्तों यदि आपकी अभी तक चालू नहीं हुई है तो आज की वीडियो मैं आपको बताने वाला हूं कि इसका कारण क्या है और आप अपनी केवाईसी को चालू कैसे करा सकते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मुझे कमेंट करके दोस्तों ज़रूर बताना कि आज का ये पूरा का पूरा वीडियो आपको कैसा लगा है। और दोस्तों यदि आपने अभी तक मुझे Facebook पेज पर फॉलो नहीं किया है तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप लिंक पर क्लिक करके चले जाइए हमारे Facebook पेज पर और आप हमारे पेज को फॉलो करना ना भूलें। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने अभी कुछ कुछ दिनों पहले ही मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि यहाँ पर मई के महीने में जो है आपकी जो केवाईसी है वो चालू कर दी जाएंगी पेटीएम की तरफ से। तो दोस्तों ऐसा ही हुआ, पेटीएम की तरफ से मेरे पास नोटिफिकेशन आया कि आपकी यानी कि आप यदि Paytm Bank Agent App के रिटेलर हैं तो ये नोटिफिकेशन आपको भी ज़रूर मिला होगा कि 4.8.7 यानी Paytm Bank Agent App के नए वर्जन 4.8.7 में आप केवाईसी स्टार्ट कर सकते हैं। लाइव प्रूफ के लिए दोस्तों मैं लेकर चलता हूं आपको अपने Paytm Bank Agent App में, फिर मैं आपको दिखाऊंगा लाइव प्रूफ के साथ कि हाँ भाई 4.8.7 के अंदर सभी रिटेलर भाइयों की जो केवाईसी हैं उनकी चालू हो चुकी हैं। तो दोस्तों चलिए मैं लॉगिन करता हूं अपना Paytm Bank Agent App। तो दोस्तों लॉगिन कर लिया है मैंने अपना Paytm Bank Agent App। तो सिंपली यहाँ पर हम केवाईसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करते हैं और यहाँ पर हम अपने ग्राहक का नंबर यहाँ पर एंटर करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हमने अपने ग्राहक का नंबर एंटर कर दिया। इसके बाद यहाँ पर प्रोसीड वाले ऑप्शन पर हम एक बार टैप करेंगे। तो दोस्तों दिक्कत क्या हो रही थी कि जब यहाँ पर वेरीफ वेरीफाई इस पर क्लिक करते थे तो यहाँ पर कुछ एरर दिखा देता था। तो दोस्तों सिंपली जब मैं यहाँ पर एक बार क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं, तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर वेरीफाई के लिए यहाँ पर सेकंड चल चुकी है। आप देख सकते हैं कि ग्राहक के पास जो हमने नंबर एंटर किया है उस पर मैसेज जा चुका है और वहाँ पर जो है कस्टमर के नंबर पर इस जो आप देख सकते हैं जीरो एक सौ बीस वाले नंबर पे कॉल करनी होती है। इसके बाद यहाँ पर ग्राहक की आप आसानी से केवाईसी कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर यदि आपके Paytm Bank Agent App में ये केवाईसी आगे ना बढ़े तो दोस्तों यहाँ पर आप एक बार कोई अदर नंबर भी चेक कर सकते हैं, जिससे कि कभी-कभी क्या होता है कि किसी नंबर पर केवाईसी जो है अपडेट नहीं हो रही है और किसी नंबर पर केवाईसी अपडेट हो रही है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कोई भी एरर नहीं आ रहा है Paytm Bank Agent App में। तो आप यहाँ से आसानी से यदि आपको Paytm Bank Agent App का नया वर्जन चाहिए 4.8.7 तो मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे Telegram चैनल का लिंक है, आप लिंक पर क्लिक करके चले जाइए मेरे Telegram पर, ज्वाइन हो जाइए हमारे Telegram चैनल पर और वहां पर जो है इस वीडियो को पब्लिश होते ही मैं नए वर्जन का लिंक आपको वहां पर दे दूंगा। तो दोस्तों यहां से जो है आप वहां से डाउनलोड कर लेंगे Paytm Bank Agent App का नया वर्जन 4.8.7। तो वीडियो कैसा लगा है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं। मैं लेता हूँ इजाजत, मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।